Hello everyone, teaching biology में हम सभी का स्वागत करते हैं और आज आपके लिए प्रैक्टिस सेट नंबर फाइव लेकर आए हैं। और आज का जो पहला क्वेश्चन है सेट में वो क्या है, which day is remembered as first day when induced breeding was carried out in India. तो इसका जो आंसर है वो है टेंथ ऑफ जुलाई 1957। ओके, इस डे में क्या है, नेशनल फिशरी डे भी सेलिब्रेट किया जाता है हर साल, ताकि जो कंट्रीब्यूशन है प्रोफेसर डॉक्टर हीरालाल चौधरी और जो उसके कोलीग थे अली कुन्ही ने successfully inducing the breeding of major carps कहाँ पे किया था, उड़ीसा के अंदर किया था। ओके, उड़ीसा के अंदर किया था। और किसने किया था, उस टाइम थे प्रोफेसर डॉक्टर हीरालाल चौधरी और उसके एक कोलीग भी थे जिसका नाम था अली कुन्ही। और कौन सी फिश थी उस टाइम, किस फिश को किया उन्होंने सक्सेसफुली इंड्यूस्ड, वो थी मेजर कॉप्स, ठीक है ना, मेजर कॉप्स। ओके, तो अगर हम बात करें 2022 में सिक्सटी फिफ्थ डे जो है, sixty fifth national fish, fish farmers day जो है वो मनाया गया है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, माइकोटॉक्सिन्स आर, माइकोटॉक्सिन्स कैसे कहा जाता है और माइकोटॉक्सिन जो है ये होते क्या है। यहाँ पे ऑप्शन है एफ्लाटॉक्सिन, टीटोटॉक्सिन, जीरालेनून एंड ऑल। तो इसमें जो आंसर आएगा वो आएगा ऑल। माइकोटॉक्सिन जो होते हैं ये होते हैं नेचुरली, नेचुरली ऑकरिंग टॉक्सिन्स होते हैं जो कि कौन प्रोड्यूस करते हैं, ये प्रोड्यूस करते हैं फंजाई, ठीक है, या फिर हम इनको कह सकते हैं मोल्ड्स। क्या कह सकते हैं, ये मोल्ड्स जो हैं ये प्रोड्यूस करते हैं। अब जो टॉक्सिन्स होते हैं बहुत सारे मेटाबॉलिज्म के, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बहुत सारे मेटाबॉलिज्म से भी टॉक्सिन्स बनते हैं। जैसे जैसे अगर वायरस की बात करें, वायरस की जब बात होगी तो इसमें आएगा साइटोटॉक्सिन्स, ठीक है। और हम बैक्टीरिया की बात करेंगे, बैक्टीरिया के अंदर आएगा एंडो एंड एक्सोटॉक्सिन्स, ओके। और फंजाई के अंदर माइकोटॉक्सिन्स, प्रोटोजोआ जो है ये भी करता है जो टॉक्सिन्स इसको होता है एंडोटॉक्सिन्स और फास्फोलाइपेज। उसके बाद जो है एल्गे, एल्गे भी करता है, उसको हम कहते हैं माइक्रोसिस्टिन्स। प्लांट्स के अंदर एल्कोलाइड्स, टैनिन, साइनोजेनिक जो है तमाम के तमाम ये इसके जो माइकोटॉक्सिन्स के बारे में मैंने आपको बताया। और जो माइकोटॉक्सिन्स हैं ये ट्रांसमिट भी होते हैं मोड ऑफ स्पोर्स, ठीक है ना, airborne, attachment of to insects, via अगर ट्रांसपोर्टेशन मैकेनिज्म की बात करें। और ये होते क्यों हैं, कैसे होते हैं, जब देखा गया है जो ह्यूमिडिटी होती है, ह्यूमिडिटी 70% जब हो जाती है और जो टेम्परेचर जो है वो 30 डिग्री सेल्सियस हो जाता है, तब जो है माइकोटॉक्सिन्स जो हैं ये बनते हैं। और एक बात और, जो ये फ़िश का फीड होता है इसमें अगर ये माइकोटॉक्सिन्स आ जाएँ तो ये फ़िश के लिए बहुत टॉक्सिन्स होता है। Okay, for spawning of 1 KG of carp how much water is required in hatchery, तो इसका आंसर आएगा 1 एम क्यूब। 1 क्यूबिक मीटर जो होता है ये होता है 1000 लीटर के बराबर। ओके, Banana shrimp is, banana shrimp क्या है? देखो जो बनाना श्रिम्प है ये फाइलम जो है, अगर हम फाइलम की बात करें, फाइलम आर्थ्रोपोडा के अंदर आता है और जो सब फाइलम है, सब फाइलम है क्रस्टेशिया। और क्लास की अगर हम बात करें, क्लास आता है मलेकोस्ट्रेकिया, ठीक है। और इसका जो आंसर है वो है फेनिरोपेनियस मैर्जिनियस, ये जो है ये बनाना श्रिम्प है। Okay, methemoglobinemia is related to dash dash toxicity. Methemoglobinemia ये एक ब्लड डिसऑर्डर होता है। क्या होता है ये? ब्लड डिसऑर्डर होता है। जब एबनॉर्मल अमाउंट ऑफ मेथहीमोग्लोबिन जब हो जाता है प्रोड्यूस, तब ये मेथहीमोग्लोबिनीमिया होता है। Protein in red blood cells carry oxygen to the body. आप जानते हैं ये जो वो प्रोटीन होते हैं जो कैरी करते हैं ऑक्सीजन रेड ब्लड सेल्स, ठीक है ना, को। और टॉक्सिसिटी की अगर हम बात करें, नाइट्रेट्स होते हैं, डाइस की वजह से, मेडिकेशन की वजह से हो जाते हैं, तो इसका जो आंसर आएगा ये आएगा N O two. Okay, N O two जो है इसका करेक्ट आंसर है। उसके बाद है हुक्स एंड लाइंस जो हैं आर यूज होती हैं फॉर कैचिंग, किसके कैच के लिए ये हम यूज़ करते हैं? तो प्रॉन्स है, टूना है, मैकरल है, नन ऑफ the बो। तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा टूना फिश। टूना फिश के लिए हम हुक्स का इस्तेमाल, लाइंस का इस्तेमाल करते हैं। टूना फिश जो होती है ये एक साल्ट वाटर फिश है। अगर यहाँ पूछा जाए ये कौन सी फैमिली से बिलोंग करती है, तो फैमिली आती है सुकैम्बोरिडिया, ठीक है, सिकम्बोरेडिया फैमिली से ये बिलोंग करती है। और जो ये हुक्स हैं ये बेंथिक या डिमर्सल या पिलेजिक फिश के लिए यूज़ होती हैं। Okay, the teleost fish has the following class of immunoglobulin. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है IgM. Found in mucosal secretion of the gills, buccal secretion, ठीक है ना। ये डिस्कवर किया था आज से पचास साठ साल पहले, एक स्पाइनी डॉग फिश के अंदर देखा गया था जो थी स्क्वाइलस एकेंथियास के सीरम के अंदर ये दिखाई दी गई थी। फिर डब्ल्यू एस एस वी जो है was first reported in shrimp culture in India is. जो डब्ल्यू एस एस वी है ये क्या है, ये फर्स्ट रिपोर्ट कब हुई थी? डब्ल्यू एस एस का मतलब होता है वाइट स्पॉट सिंड्रोम। ये एक वायरस है, ये एक वायरल इन्फेक्शन की वजह से हो जाती है। अगर हम बात करें जो पेनिडिया फैमिली है, पेनिडिया फैमिली से ये श्रिम्प जो है ये बिलोंग करती है और ये मैरीन क्रस्टेशियंस होते हैं और प्रॉन्स भी होते हैं। जिस तरह से अगर हम पेनिडिया फैमिली में देखें, टाइगर प्रॉन है, वाइट लेग श्रिम्प है, इंडियन प्रॉन है। ये फाइलम जो है, फाइलम भी पूछ सकते हैं, फाइलम आर्थ्रोपोडा आता है। और जो क्लास होता है, क्लास आता है मलैकोस्ट्रैकिया। मलैकोस्ट्रैकिया जो है ये क्लास होता है। और इसका जो आंसर आएगा वो आएगा 1994 की बात थी जब ऐसा हुआ, 1994 में हुआ। उसके बाद है induced breeding was first practised by people of which country. इसमें आपको समझना होगा, एक होता है आ, किस तरह से प्रोड्यूस किसने किया, उसके बाद है यहाँ पे डेवलप किसने किया, फिर प्रैक्टिस किसने किया, ये चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। इंड्यूस्ड ब्रीडिंग की अगर हम बात करें, अर्जेंटीना जो है, अर्जेंटीना अर्जेंटीना एक ऐसा मुल्क है इस जो इस इन्होंने प्रोड्यूस किया किसकी वजह, जो वहाँ पे थे बी ए हसी ने नाइनटीन नाइनटीन थर्टी में। कौन थे इस टाइम? बी ए हसी। कौन थे? बी ए हसी ने 1930 में पिट्यूटरी से एक्सट्रैक्ट किया। ओके, उसके बाद जो ब्राज़ील है, ब्राज़ील इसका करेक्ट आंसर है क्योंकि ब्राज़ीलियन जो है ये फर्स्ट कंट्री है जहाँ पे 1934 में जाके इसको डेवलप किया गया। ठीक है, अर्जेंटीना की बात आएगी क्योंकि अर्जेंटीना ने इसको वहाँ फर्स्ट टाइम प्रोड्यूस किया 1930 में। ओके, और ब्राज़ील ब्राज़ील जो है ये फर्स्ट कंट्री है जिसने डेवलप किया 1934 में। और इंडिया में अगर हम बात करें 1937 में फर्स्ट अटैम्प्ट इसका किया गया। फर्स्ट अटैम्प्ट जो किया गया वो किया गया हमीद खान थे, हमीद खान ने किया था सिरिनस मैरीगेला के ऊपर। किसने? सिरिनस मैरीगेला के ऊपर किया था हामिद खान ने। आ, ये फर्स्ट टाइम इसका जो अटेम्प्ट हुआ था। उसके बाद है सीपिया। सीपिया स्पीशीज जो है इसको हम क्या कहते हैं? सीपिया जो स्पीशीज है इसको हम क्या कहते हैं? इसका जो ऑप्शन है, इसका जो आंसर है वो है कटल फिश। ठीक है, कटल फिश जो है इसका करेक्ट आंसर है। सीपिया जो है, और हम कटल फिश की बात करें, ये एक मैरीन एनिमल होती है। ये क्या होता है? मैरीन एनिमल है। सीपिया क्या है? मैरीन एनिमल है। ऑर्डर की अगर हम बात करें, ऑर्डर आता है सिपीडिया। सिपीडिया जो है ये ऑर्डर आता है। क्लास की अगर हम बात करें, क्लास होती है इसकी सिफेलोपोड्स। क्या होता है? सिफेलोपोडा। और जो फाइलम है, फाइलम इसका आता है मोलस्का। तो सीपिया जब भी पूछें कि सीपिया क्या है, आप बता सकते हैं। जो सीपिया होती है ये क्या है? एक आ, इसको हम कहते हैं कटल फिश। क्या कहते हैं? Cuttle fish. और one knot in ship is, one knot जो शिप होती है ये क्या होती है? ये होती है 1.8 नॉटिकल्स माइल्स पर आवर्स। अब नॉट्स जो है ये यूज़ होता है, नॉट्स जो है ये यूज़ होता है किसके लिए? स्पीड मेजर करने के लिए। अगर हम शिप की बात करें, क्योंकि समुद्र के अंदर बड़े बड़े शिप जो है उनका इस्तेमाल होता है, तो इसीलिए जो शिप्स कितनी स्पीड पे चल रहा है, ठीक है ना, तो उसकी जो हम मेजरमेंट करते हैं तो हम उसको नॉट के अंदर देखा जाता है। तो जो जो वन नॉट होती है ये होती है one point eight nauticals miles per hour जो है इसका आंसर है। उसके बाद खजान लैंड्स आर प्रेजेंट, जो खजान लैंड होती है ये प्रेजेंट कहाँ पे है? ये सबसे ज़्यादा देखा जाए गोवा के अंदर है, बट गोवा यहाँ पे इसका ऑप्शन है नहीं। उसके बाद हम बात करें कर्नाटका के अंदर होती है। ये जो खजान लैंड होती है इसको हम कहते हैं रिक्लाइमेड लैंड। क्या बोलते हैं इसको हम? रिक्लाइमेड लैंड होती है फ्राम फ्राम द या रिवर होगा चाहे सी हो, ठीक है, वहाँ से जो रिक्लाइम की जाती है उसको हम कहते हैं खजान land. Okay, which among the following is not a carp. यहाँ कुछ फिशेस के नाम दिए गए हैं, हमें ये बताना है कौन सी जो कॉप नहीं है। पहला है टीनोफ्रेंगोडॉन आइडिला, ठीक, टीनोफ्रेंगोडॉन आइडिला होते हैं ग्रास कॉप। ओके, यह है आपकी ग्रास कॉप। उसके बाद है हाइपोथेल्मेंथस मोलिट्रिक्स, ये जो है इसको हम कहते हैं सिल्वर कॉप।
क्या ये? Silver corp. और एस्टिजिथस नोबिलिस जो है इसको हम कहते हैं बिग हेड कॉप। क्या बोलते हैं? Big head corp. और जो ये बीच वाली है ये इसका करेक्ट आंसर है, ये कॉप नहीं है, ये थ्रेड फिन फिश है। ओके, क्या है? Thread fin fish. Ovaprime contains, Ovaprime क्या कंटेन करता है? ओवाप्रेम जो है ये यूज़ किया जाता है एज स्पॉनिंग एड। क्या, कौन सा aid? Spawning aid to induce ovulation, ovulation के लिए, ताकि जो मैच्योर oocytes हैं या एग्स हैं उनका रिलीज हो जाए टाइम पर। ठीक है, तो इसका आंसर आएगा L H R H analogue जो है ये कंटेन करता है Ovaprime. The gut pH in fishes during digestion is reduced by the secretion of, तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा H C L, hydrochloric acid, इसका करेक्ट आंसर है। मेल रेशियो फीमेल, मेल और फीमेल का जो रेशियो होता है used in breeding pool of a hatchery in breed, वो कितना होना चाहिए? Two raise to one. Okay, two males और वन फीमेल जो है इसका करेक्ट है। Two two fouling organisms of craft are, दो जो ऑर्गेनिजम्स हैं fouling organisms of craft are वो कौन से हैं? देखिए फॉलिंग ऑर्गेनिजम्स वो ऑर्गेनिज्म होते हैं, फॉलिंग जो है, फॉलिंग एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें जो ऑर्गेनिज्म है वो अपने आप को अटैच करते हैं। ठीक है, क्या करते हैं? अपने आप को किसी ऑब्जेक्ट के साथ अंडर वाटर अटैच करते हैं, सच एज शिप, ठीक है ना, शिप के साथ भी कर सकते हैं और बहुत सारे ऑप्शन इनके पास। तो जो बैनाकल एंड ऑयस्टर है ये जो है ये ऑर्गेनिज्म अपने आप को क्या करते हैं, फॉलिंग करते हैं, इनके अंदर फॉलिंग प्रोसेस होती है। तो ये जो है बर्नाकल की बात करें ये आर्थ्रोपोडा के अंदर आता है। बर्नाकल सब क्लास है सीरीपीडिया, सब फाइलम है क्रस्टेशिया, और जो ऑयस्टर है आप जानते हैं ये बाईवेल्वस मोलस्का है। Dash dash is used to control E U S, कौन यूज़ होता है ई यू एस के लिए? ई यू एस का मतलब क्या है? ई का मतलब होता है एपिजूटिक, यू का मतलब होता है अल्सरेटिव और एस का मतलब होता है सिंड्रोम। क्या होता है? सिंड्रोम, एपिजूटिक अल्सरेटिव सिंड्रोम। तो सी फैक्स जो है ये इसका करेक्ट आंसर है। और आज का लास्ट क्वेश्चन क्या है? To get forty tons of nitrogen per hectare how much azolla should be used. तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा 40 टन्स। कितना आएगा? 40 टन्स। आप देखो होता क्या है, अजोला है क्या? अजोला एशिया के अंदर मोस्ट कॉमनली यूज़ होती है ग्रीन मैन्योर, किसके लिए? खासकर राइस क्रॉप के लिए। और नाइट्रोजन इसके अंदर एक दो तीन चीज़ें जो हैं बड़ी इंपॉर्टेंट हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू। सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि इसके अंदर कैपेसिटी होती है नाइट्रोजन फिक्स करने की। ये ऐसा प्लांट होता है जो नाइट्रोजन फिक्स करता है। दूसरी चीज़ क्या है, इसके अंदर ऐसी एबिलिटी होती है जो न्यूट्रेंट को सोइल और वाटर से स्केवेंज करता है। क्या करता है? स्केवेंज करता है न्यूट्रिएंट्स को, किससे? सोइल और वाटर को। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि आप प्लीज़ जो अजोला, अजोला के ऊपर थोड़ा लेक्चर जो भी आपको मिले कहीं से भी आप पढ़िएगा, अजोला के ऊपर जो आर्टिकल्स हैं वो भी पढ़िएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है। बहुत सब, बहुत कुछ आपको इसमें मिलेगा, पढ़ने को मिलेगा। और आई होप आपको ये लेक्चर जो है ये पसंद आया होगा। और भी मैं ऐसे लेक्चर लाता रहूँगा ताकि आपके जो है एग्ज़ाम बिल्कुल आपके एग्ज़ाम की तैयारी हो जाए और आपको कहीं कोई प्रॉब्लम भी नहीं होनी चाहिए। तो आप देखते रहिए teaching biology. तब तक के लिए खुदा हाफिज़।